गुड मॉर्निंग दोस्तों। African Union to join G twenty as Sherpas reach a deal. Actually में अगर आप नोटिस करो ना तो आप जानते होंगे कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को कौन रिप्रेजेंट करता है, वो है अफ्रीकन यूनियन। इसके अंदर हमें टोटल 55 मेंबर्स कंट्रीज देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ गया है कि जो आपके ज़्यादातर जो कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर इस मूव को बैक कर रही है, मतलब उसके साथ अग्री कर रही हैं कि एयू अफ्रीकन यूनियन इसको ज्वाइन करेगा। तो आने वाले टाइम के अंदर आप देखोगे कि ये भी इसका पार्ट हो जाएगा। क्या सर अब इसका नाम जी ट्वेंटी की जगह जी ट्वेंटी वन रख दिया जाएगा क्योंकि अफ्रीकन यूनियन भी इसका पार्ट बन रहा है? द आंसर इज अभी हमें नहीं पता, ठीक है ना। आने वाले टाइम के अंदर ये पता लगेगा। अभी ये अनक्लियर है कि फोरम का नाम जी ट्वेंटी से चेंज होकर जी ट्वेंटी वन होगा या नहीं। अब एक चीज़ आपके दिमाग में और आएगी, सर ये तो 55 मेंबर कंट्रीज को हमने ज्वाइन करवा दिया, एक ग्रुपिंग को ज्वाइन कर दिया, क्या ऑलरेडी जी ट्वेंटी के अंदर कोई ग्रुपिंग है या नहीं है? Answer is yes, European Union है ना इसका मेंबर ऑलरेडी। देखो जी ट्वेंटी का मतलब है 19 कंट्रीज प्लस साथ ही साथ एक यूरोपियन यूनियन, ठीक है ना, जो कि एक रीजनल बॉडी है। उसी तरह से अब दूसरी रीजनल बॉडी कौन बन जाएगी, आपकी अफ्रीकन यूनियन। तो इस तरह से आप नोटिस करोगे कि जी ट्वेंटी के अंदर भी ना अब एक नया मेंबर ऐड होने वाला है, ग्रुपिंग ऐड होने वाली है, ठीक है। उस तरह से आसियान के रिगार्डिंग बहुत सारी न्यूज़ हैं, ठीक है ना, तो इसको भी हम Discuss करेंगे। देखो एक मैं छोटी सी चीज़ बताता हूँ आपको पहले। जैसे आज 8 तारीख हो गई है, ठीक है ना, अब आने वाले 3-4 दिन या एक हफ्ता आप नोटिस करोगे ना, I R के रिगार्डिंग भर भर के आर्टिकल्स आएंगे, न्यूज़पेपर इन्हीं से भरा रहेगा। जी ट्वेंटी हो गया, ठीक है ना, आसियान हो गया, साउथ ईस्ट मतलब ईस्ट एशिया समिट हो गया, इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग। पर हमें इनके बारे में पढ़ना है, बट ऐसा मत करना कि इन सभी चीज़ों में इतना घुस जाना कि आप पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री इनको बिल्कुल ही भूल जाओ, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है I R, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बट ऐसा नहीं है कि बस इसी में ही हम घुसे रहें, ठीक है। तो हमें बाकी चीज़ों को भी अकॉर्डिंगली देखते रहना है। तो दोस्तों डेट है आज की 8 September 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। पहला टॉपिक है हमारा लखपति दीदी के बारे में। देखो लखपति दीदी समझेंगे, बट उससे पहले थोड़ा सा हम सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि एस एच जी के बारे में समझ लेते हैं। देखो इमेजिन करो एस एच जी होता क्या है। एस एच जी है एक ग्रुप, ठीक है। सर किसका ग्रुप? देखो ग्रुप है ऐसे लोगों का जिनका ना इकोनॉमिक बैकग्राउंड सिमिलर होता है। मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। जैसे मान लो एक महिला है, ठीक है। अब महिला अपने आप में अकेली है, ठीक है, हो सकता है इसके पास थोड़े बहुत पैसे हो, मान लो 5-10 हज़ार रुपया हो इसके पास, ठीक है। अब ये अकेली शायद एक छोटा सा बिजनेस, छोटा सा कारोबार करने में मुश्किल फील कर रही है, पर मानो ऐसा ही एक ग्रुप इसको मिल जाए जिनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड भी इसके जैसा ही हो, तो मान लो 15 महिलाएं इस तरह से साथ में आ गई। अब सभी के पास थोड़े थोड़े पैसे थे, उन्होंने पता क्या किया, अपने रिसोर्सेज को पूल कर दिया। सर कौन से रिसोर्सेज? यहाँ पर फाइनेंशियल रिसोर्सेज की बात भी कर रहा हूँ, एट द सेम टाइम इनके जो स्किल्स वगैरह हो गया उनको भी इन्होंने पूल कर दिया, ठीक है, इकट्ठे आ गए एक तरह से साथ में। अब थोड़े बहुत पैसे भी हैं इनके पास, स्किल्स भी हैं, कोई छोटा मोटा कारोबार भी कर सकते हैं, अपनी सिचुएशन को बेहतर भी कर सकते हैं। तो इसी को सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं। क्या हुई बात, सेल्फ हेल्प ग्रुप की डेफिनेशन क्या हुई? बेसिकली ना ये एक इनफॉर्मल एसोसिएशन है, ठीक है, इंडिविजुअल्स की, मतलब ज़्यादातर महिलाएं होती हैं, मेल भी हो सकते हैं फीमेल भी, पर हमने देखा है लार्जली हम महिलाओं की यहाँ पे बात करते हैं, बट हो ये मेल का भी सकता है, ठीक है, जो कि साथ में आते हैं ताकि वो अपनी लिविंग कंडीशंस, अपने, अपने जो अपनी इकोनॉमिक कंडीशन है उनको यहाँ पर बेहतर कर पाएँ। सर कुछ एग्जाम्पल दे दिए, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको केरला के अंदर कुडुम्बश्री देखने को मिलता है, वहाँ पर ये चीज़ है अपने आप में बहुत सक्सेसफुल हुई है। चलो कुडुम्बश्री छोड़ो, आपने लिज्जत पापड़ का नाम तो सुना है ना? बिल्कुल सुना है सर लिज्जत पापड़ का। यहाँ पर क्या था, महिलाएं साथ में आई, कहीं ना कहीं उन्होंने ये चीज़ करी। उस तरह से सेवा का नाम आप जानते हो, सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन, वो भी ये चीज़ करती है। तो इस तरह से क्या होता है कि सिमिलर इकोनॉमिक बैकग्राउंड के लोग साथ में आते हैं ताकि आपस में साथ में आके एक कॉमन पर्पस वो अचीव कर पाएँ, ठीक है। तो सर ये तो बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है। एंड साथ में अगर आप नोटिस करना एक चीज़ और, अगर इनको कल को बैंक के पास जाना पड़े और बैंक से लोन लेना पड़े ना, तो बैंक भी बड़े आराम से इनको लोन दे देता है। अगर एक अकेली महिला जाए तो बैंक उसको लोन नहीं देता, पर इस तरह से ग्रुप जाएगा जो कि अपने आप में एम्पावर्ड है, तो वो भी सारी चीज़ें साथ में देखने को मिल जाती हैं। प्लस बैंक के साथ इनका लोन वगैरह मिलेगा या फिर अपने रिसोर्सेज को मैनेज कर पाएंगी, तो फाइनेंशियल इंक्लूजन भी यहाँ पर बढ़िया ढंग से हो पाएगी। तो फायदे तो बहुत हैं। और अगर बैंक ने इनको लोन दे दिया ना, तो एक्चुअल में ऐसा देखा गया है कि ये जो अगर लोन देता है बैंक, तो रीपेमेंट जनरली हो जाती है कि 90% से भी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि अगर किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप ने लोन लिया है ना, तो वो एक्चुअल में वापस कर देगा। क्यों वापस कर देगा? क्योंकि इतनी सारी महिलाएं साथ में आई हैं ना, तो अकॉर्डिंगली वो एज अ ग्रुप इस चीज़ को वापस कर देती हैं अगर वो लोन लेती हैं। तो अगर इसके इतने सारे फायदे हैं ना, तो इस वजह से हमारी सरकार सोचती है यार इसको और अच्छे से यूटिलाइज किया जाए। उसी वजह से दीनदयाल अंत्योदय योजना NRLM, national rural livelihood mission, इनके द्वारा एक कॉन्क्लेव यहाँ पे बनाया गया ताकि हम 2 करोड़ लखपति दीदीज को यहाँ पे बना दें, ठीक है ना। ये लखपति दीदी और कुछ नहीं, सेल्फ हेल्प ग्रुप की ही यहाँ पे बात हो रही है। तो यहाँ पर होगा क्या, इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के अंदर 2 करोड़ महिलाओं को यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी, ठीक है ना, इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के अंदर। और फोकस ये होगा ताकि जो महिलाएं हैं ना, कम से कम 1 लाख रुपया एक साल के अंदर वो अचीव कर पाए, मतलब उनकी इनकम इतनी हो पाए। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर 1 लाख तो बहुत कम है। देखो मतलब कम नहीं बोलूंगा, बट पॉइंट ये है कि उनको अपने पैरों पर खड़े होने के लिए एक शुरुआत दी जा रही है, बाद में अकॉर्डिंगली वो अपने आप को स्टेब्लिश कर लेंगी, पर धीरे धीरे एक बार एक पुश देने की यहाँ पे बात करी जा रही है कि अपने आप को माइक्रो एंटरप्राइजेस के अंदर एंगेज करें। वहाँ पर जब स्किल्स उनको मिलेंगे ना, तो अकॉर्डिंगली इनके लिए इसके अंदर एंटर करना आसान हो जाएगा और वो लखपति दीदी यहाँ पे अकॉर्डिंगली बन पाएगी। यहाँ पर आप समझो दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के बारे में। तो पहली बात तो ये कौन सी मिनिस्ट्री है यहाँ पे इन्वॉल्व, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। यहाँ ध्यान रखना नेशनल रूरल लाइवलीहुड है ना, तो वहां से आप याद भी रख सकते हो। फोकस क्या है कि कहीं ना कहीं गरीबी को खत्म करें, उनको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना एंड वेज एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना, ताकि उनकी जो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज है वो बढ़ पाएँ। बाकी आप चीज़ें समझ ही गए हो, फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा, ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट भी हो सकता है, सस्टेनेबल लाइवलीहुड होगा, एंड साथ ही साथ बाकी चीज़ें भी आप यहाँ पे प्रॉपरली देख सकते हो कि और बाकी जो उनका सिचुएशन है ना रूरल वुमेन की, उनको और इम्प्रूव यहाँ पे आप कर पाओगे। तो ये हो गया लखपति दीदी के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, that is twentieth ASEAN India summit.
अब देखो आसियान के बारे में तो हमने बहुत बार डिस्कशन करी है। इनफैक्ट ना अब यहाँ पे आसियान की पहले दस कंट्रीज देख लो, ठीक है। पहली बात आप नोटिस करो, आसियान के अंदर दस कंट्रीज जरूर हैं, पर इन्होंने आसियान ने अग्री कर चुके हैं कि हम ग्यारहवें मेंबर को भी ऐड करेंगे। कोई बता सकता है कि कौन सा ग्यारहवां मेंबर है? सोचो एक बार, ठीक है। यहाँ पर एक्चुअल में ना आपको यहाँ पर ईस्ट तैमोर देखने को मिलेगा। ये जो रेड में मार्क किया ना, ये नीचे देखो इधर इधर इधर, ये वाला, हाँ ये वाला एरिया को यहाँ पे ये कंट्री है ईस्ट तैमोर, इसको यहाँ पे बोल दिया गया कि ग्यारहवां मेंबर कंट्री ये बनेगा। अभी बना नहीं है, अभी आज के दिन दस मेंबर्स ही हैं। कौन से दस members? Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, आपका ये सिंगापुर, मलेशिया, ठीक है, Cambodia, Philippines, Brunei and Indonesia. ये दस कंट्रीज आज के टाइम के ऊपर आसियान की मेंबर कंट्रीज हैं। ग्यारहवां मेंबर इसका बन जाएगा ईस्ट तैमोर, जो कि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा और देखें आसियान के बारे में, तो आसियान एस्टेब्लिश कब हुआ था? 1967 के अंदर बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू। तो ये डिक्लेरेशन का नाम आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना, कौन सी? Bangkok declaration. जब ये फॉर्म हुआ था ना तो उस टाइम इनके पांच मेंबर थे। कौन से? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. तो फाउंडिंग मेंबर्स थे पांच, पर बाद में बाकियों ने ज्वाइन किया ब्रुनाई, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार और वियतनाम। तो आज के टाइम दस मेंबर्स हैं और ग्यारहवां ऐड हो जाएगा फ्यूचर के अंदर। आसियान का मोटो क्या है? One vision one identity one community का, ठीक है ना। तो हर साल जो इनका समिट होता है वही उनका हाईएस्ट बॉडी होती है। आसियान के सेक्रेटेरिएट आपको इंडोनेशिया जकार्ता में देखने को मिल जाएंगे। देखो ये फोकस है साउथ ईस्ट एशिया, ठीक है ना। और जो इस तरह से इनका समिट होता है वहां पर अलग अलग कंट्रीज भी आती हैं, ठीक है ना। तो आपस में मिलकर ये फोकस करती हैं। तो हमारे प्रधानमंत्री जी इस बार गए, उन्होंने बात करी किस चीज़ की, यहाँ पे एक्ट ईस्ट की बात करी, ये लिखा ना एक्ट ईस्ट पॉलिसी। तो इंडिया की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है ना, आप जानते होंगे, उसमें हम फोकस किसके ऊपर करते हैं? हम फोकस करते हैं कल्चर के ऊपर, हम फोकस कर रहे हैं उसमें कॉमर्स के ऊपर, हम फोकस कर रहे हैं हमारी कनेक्टिविटी इंप्रूव करने के अंदर, एंड साथ ही साथ जो कैपेसिटी बिल्डिंग है उस चीज़ के ऊपर। तो जब भी आपको एक्ट ईस्ट की बात आए ना, तो यहाँ पर आपने फोर सीज की बात जरूर करनी है, कल्चर, कॉमर्स, कनेक्टिविटी एंड साथ ही साथ हमारा जो कैपेसिटी बिल्डिंग हो। अब देखो जैसे मैं कुछ एग्जांपल देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया का आप नॉर्थ ईस्ट देखते हो, ठीक है ना, नॉर्थ ईस्ट वाला जो पोर्शन है, कहीं ना कहीं वो यहाँ पे इन कंट्रीज का देखो, ये जो कंट्रीज मैं आपके बात बात कर रहा था, यहाँ पे म्यांमार के साथ हमारी कनेक्टिविटी है यहाँ पे, है कि नहीं। तो हमारा जो नॉर्थ ईस्ट है ना, अगर हमने उसको डेवलप करना है, कहीं ना कहीं एक्ट ईस्ट पॉलिसी का वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है। साथ में ही हम जैसे अगरतला से वहाँ तरफ बना रहे हैं, आप सभी ने कलादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट के बारे में सुना होगा, ठीक है ना। तो हमारा ऑल्टरनेट रूट है हमारा नॉर्थ ईस्ट तक पहुंचने का, जो म्यांमार के थ्रू आ रहा है। साथ ही साथ आईएमटी कॉरिडोर, जो इंडियन म्यांमार थाईलैंड, जो इस तरह से ट्राइलेटरल हाईवे यहाँ पे बनाया जा रहा है। तो इस तरह से एक्ट ईस्ट का अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। मेकोंग गंगा कॉपरेशन हमने सुना हुआ है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें उसी को ही शो करती हैं। बाकी इसके अलावा भी ना एजुकेशन हो गया, साइंस टेक्नोलॉजी हो गया, इस तरह की चीज़ों के ऊपर भी हम काफ़ी कोऑर्डिनेट कर रहे हैं इन सभी के साथ। बाकी Indo Pacific free and open Indo Pacific जो इंडिया का विजन है, जो क्वाड है, तो क्वाड के लिए भी आगे बढ़ने के लिए कहीं ना कहीं आसियान की भी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। ग्लोबल साउथ की आवाज़ हम आगे उठा सकते हैं। ये सारी बातें यहाँ पे प्रधानमंत्री जी ने करी भी, और इवन अगर आप लॉजिकली सोचते हैं ना तब भी आप इन चीज़ों को बता पाते, ठीक है ना, क्योंकि हम इतने टाइम से पढ़ते आ रहे हैं आसियान के बारे में, साउथ ईस्ट एशिया के बारे में, ये सारी चीज़ें बारे में हमें पता होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज जापानीज एनसेफलाइटिस। अब सर ये क्या चीज़ है? देखो पहले तो मैं ना आपको वर्ड समझाता हूँ, ये पहले इस वर्ड के ऊपर फोकस करो, एनसेफलाइटिस के ऊपर। एनसेफलाइटिस से आपको जब भी वर्ड सुने ना तो आपके दिमाग में आना चाहिए क्या? आपके दिमाग में दिमाग आना चाहिए। क्या मतलब सर? देखो एनसेफलाइटिस उन चीज़ों को बोलते हैं जहां पर आपके ब्रेन की स्वेलिंग हो जाए या फिर जो इन्फ्लेमेशन हो जाए, ठीक है, सूज जाता है। तो इंसेफ्लाइटिस का मतलब आपका न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ठीक है, न्यूरो के साथ यहाँ पे लिंक्ड है, आपके दिमाग के साथ यहाँ पे लिंकेज है इसकी। ठीक है सर, ये बात समझ आई। अब देखो ना, एक्चुअली जो ब्रेन हो गया या इंसेफ्लाइटिस हो गया, इसके अलग अलग टाइप्स हो सकते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल इंसेफ्लाइटिस आपका वायरस से भी हो सकता है, आपका बैक्टीरिया से भी हो सकता है। इस तरह से अलग अलग तरीके के वायरस होते, मतलब इसके इंसेफ्लाइटिस की टाइप होती हैं। कई बार आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम ही ढंग से काम नहीं करता, और इम्यून सिस्टम जब ढंग से काम नहीं करता वो आपके ब्रेन के ऊपर अटैक कर देता है, तब भी इंसेफ्लाइटिस होता है। इसको बोलते हैं एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम। ठीक है, अब इसके अंदर ना एक फर्दर सब टाइप है जिसका नाम क्या है, जापानीज इंसेफ्लाइटिस। अभी तक जो मैंने बात करी ना वो सिर्फ एक ब्रॉडर कैटेगरी की बात करी इंसेफ्लाइटिस की, उसका एक छोटा सा हिस्सा है जापानीज इंसेफ्लाइटिस। अब हम जापानीज इंसेफ्लाइटिस को पढ़ेंगे। अब इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर जब मैं बात करता हूँ जापानीज इंसेफ्लाइटिस की, ये होता है किससे, ये वायरस से होता है। मैंने ब्रॉडर कैटेगरी इंसेफ्लाइटिस की बात करी थी तब वायरस, बैक्टीरिया, बाकी फंगस वगैरह से, पर जेई की जब बात करता हूँ जापानीज इंसेफ्लाइटिस की, वो ध्यान में रखना है कि वो सिर्फ और सिर्फ आपका वायरस के थ्रू होता है। ठीक है, साथ में इसका सर वेक्टर कौन होता है, वेक्टर होता है एक मॉस्किटो। ठीक है, कौन सा मॉस्किटो, आपका जो इधर लिखा है क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है ना, उसके बाइट के थ्रू यहाँ पे ये लोगों में स्प्रेड होता है। ठीक है, आपके डिफरेंट डिफरेंट वाइल्ड बर्ड्स हो सकते हैं, मॉस्किटोज हो सकते हैं, उसके वेक्टर्स होते हैं इसके, मतलब नेचुरल होस्ट होते हैं वाइल्ड बर्ड्स, और जो मॉस्किटो इसके वेक्टर्स की तरह करते हैं। तो जिस पर्सन को यहाँ पे ये काट जाता है, जो मच्छर जो काट जाता है, उसको यहाँ पे जेई वायरस मतलब जापानीज इंसेफ्लाइटिस उसको हो सकता है। ठीक है ना। अब ध्यान में रखने वाली बात पता क्या है कि जैसे फॉर एग्जांपल ये वायरस कब पनपता है, या वायरस नहीं बोलूंगा, ये मॉस्किटो बेसिकली कब देखने को मिलता है, क्यूलेक्स। एक्चुअली क्यूलेक्स मॉस्किटो ना जब बारिश होती है, मानसून का पीरियड होता है, उस टाइम पे हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। जो आपकी चावल के खेत होते हैं ना, राइस फील्ड जो होती हैं, वहाँ पर ये काफ़ी तेज़ी से पनपता है, तो वहाँ से इसका ग्रोथ ज़्यादा होता है क्यूलेक्स का, इसलिए मानसून के अंदर हमें ज़्यादा केसेस देखने को मिलते हैं जापानीज इंसेफ्लाइटिस के। आई होप ये भी आपको समझ आया होगा। इसके साथ में ये आपको मैं अगर एक छोटी सी चीज़ अगर और बताऊं तो आप नोटिस कीजिएगा कि ये ना फ्लेवी वायरस कैटेगरी के अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, तो ये फ्लेवी वायरस का नाम भी आपको पता होना चाहिए। दरअसल में होता क्या है ना कि एक फैमिली ऑफ वायरसेस है, जैसे उसके अंदर ही सेम चीज़ आती है। जैसे आपने डेंगू फीवर सुना है, ठीक है ना, आपने येलो फीवर सुना है, ये सारे आपके फ्लेवी वायरस की कैटेगरी के अंदर ही आते हैं। तो सेम ही वायरस है जो कहीं ना कहीं जापानीज इंसेफ्लाइटिस को, आपके डेंगू को, येलो फीवर को, सबको कॉज करता है। अब अगर इतना सर इशू है इसके रिगार्डिंग तो हमें इसकी वैक्सीन भी होनी चाहिए, बिल्कुल इसकी वैक्सीन है, ठीक है। और हमारा जो इंद्रधनुष प्रोग्राम है ना इंडिया का, यूआईपीआई जो इंद्रधनुष प्रोग्राम है, उसके अंदर भी जापानीज इंसेफ्लाइटिस यहाँ पर कवर्ड है, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। तो एक फ्लेवी वायरस वो है जो आपका येलो फीवर है, जिसको आप कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट कर सकते हो, वैक्सीन से प्रिवेंट कर सकते हो। उसी तरह से जापानीज इंसेफ्लाइटिस को भी आप यहाँ पे वैक्सीन से प्रिवेंट कर सकते हो। एक चीज़ छोटी सी और चीज़ और, हाँ, यहाँ पर ना ये एक इंसान से दूसरे इंसान के अंदर नहीं फैलता, ध्यान में ये बात रखनी है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है जैसे कोविड नाइन्टीन होता ना कि एक बंदे को हो गया दूसरे बंदे को भी हो जाएगा, नहीं, जापानीज इंसेफ्लाइटिस के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, एक बंदे से दूसरे के ऊपर नहीं फैलता। अब देखो एक स्टडी हुई है वायरस के रिगार्डिंग, इसी के रिगार्डिंग आईसीएमआर एनआईवी के रिगार्डिंग, इसकी एफिकेसी को देखा गया कितनी एफिशिएंसी है, तो 86.7% इसकी एफिकेसी आई है, ठीक है ना। वैक्सीन के अंदर आपका लाइव वायरस भी हो सकता है, एटेन्यूएटेड भी होता है जो वीक वाला होता है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। बाकी इतना आपको वैक्सीन के रिगार्डिंग जानकारी नहीं देनी कि कितने महीने बाद डोज दी जाती है, that is not that important, पर इसके बारे में जानना इंपॉर्टेंट था और वो हमने अच्छे से समझ भी लिया। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is honey bees as bio monitor of A M R spread. A M R क्या होता है? Anti microbial resistance. अब देखो ए एम आर भी कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा। क्या होता है कि जैसे मान लो एक पर्सन है, ठीक है ना, इसको कुछ बीमारी थी, इसने कुछ मेडिसिन ली, जैसे एंटीबायोटिक वगैरह ली मान लो, ठीक है ना, और ये बंदा ठीक हो गया, तो ये पता क्या करेगा, 5 दिन की दवाई इसको रिकमेंडेड थी, 2 दिन बाद ये ठीक हो गया तो बाकी की मेडिसिन इसको कंप्लीट ही नहीं करेगा। या फिर हो सकता है कि कुछ भी छोटी छोटी बंदा बीमार होता है तो जो आपके केमिस्ट होते हैं वो धड़ल्ले से बस देते रहो बैक्टीरिया, एंटीबायोटिक देते रहो, इस तरह की चीज़ें हो गया। आपके जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, वो ध्यान नहीं देते। तो ऐसे टाइम में पता क्या होता है, आप एंटीबायोटिक ज़्यादा कंज्यूम करते जा रहे हो, पर एट दैट सेम टाइम उसकी रिक्वायरमेंट है नहीं आपकी बॉडी को। कई बार पता क्या होता है, आप इतना ज़्यादा कंज्यूम करने लग जाते हो या फिर उसको गलत तरह से कंज्यूम करते हो कि आपकी बॉडी के अंदर जो बैक्टीरिया है ना, या फिर बैक्टीरिया या कोई भी इस तरह से माइक्रोब जो भी होता है, वो इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए रेजिस्टेंट हो जाता है कि उसके ऊपर आप दवाई खा रहे हो पर उस बैक्टीरिया के ऊपर कोई असर ही नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि जब पिछली बार आपने खाई थी या चीज़ें करी थी तब अकॉर्डिंगली उसने बैक्टीरिया ने भी अपने आप ऊपर रेजिस्टेंस बना ली है, तो अब आप मेडिसिन खा भी रहे हो उसका इफेक्ट ही कुछ नहीं हो रहा। इसको बोलते हैं एएमआर। बहुत सारे कारणों की वजह से हो सकता है, इवन जो आपके लाइफ स्टॉक होता हो सकता है उस चीज़ के अंदर भी आप ढंग से चीज़ें यूज़ ना करो तब उससे भी एएमआर हो सकता है। तो ये बोलता है एएमआर क्या होता है, बैक्टीरिया या फिर जो दूसरे माइक्रोब्स की एबिलिटी है कि अगर ड्रग्स उनके ऊपर यूज़ हो तो वो मरे ना। अभी पता क्या हुआ है, अभी हमने देखा है कि जो हनी बीज है ना वो एक बायो मॉनिटर की तरह काम करती हैं। अब सर पहले बायो मॉनिटर समझा दो। देखो मॉनिटर समझते हो, मॉनिटर कई बार बोलते हैं ना, डॉक्टर बोलता है कि यार इस पेशेंट को हमें मॉनिटर करना पड़ेगा, मतलब उसकी देखभाल करनी पड़ेगी, उसको चेक करते रहना पड़ेगा क्या चेंजेस आए हैं। तो अभी पता क्या है, हनी बीज को देख कर ना हम ये बता सकते हैं कि किसी कंट्री के अंदर या किसी जगह के अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस हो रहा है या नहीं हो रहा। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर हनी बीज को देख के कैसे हमने ये चीज़ बता दी। देखो एक्चुअल में समझाता हूँ, होता क्या है ना, एक हनी बी ना 4 हफ्ते के लिए जिंदा रहती है, ठीक है। अब हनी बी जो है ना हमारे ह्यूमंस के साथ काफ़ी इंटरेक्ट करती है। ह्यूमन के साथ कहने का मतलब जो जिस इन्वायरमेंट के अंदर ह्यूमन रहते हैं, कहीं ना कहीं उसी इन्वायरमेंट के अंदर आपको हनी बी देखने को मिलती है। बिल्कुल। तो हनी बी के अंदर जब हम इसकी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को देखेंगे, जो इनकी बॉडी के अंदर हमें अगर कोई चीज़ मिलती है, तो क्या हम ये नहीं कह सकते जो इनकी बॉडी के अंदर मिल रहा है कहीं ना कहीं वो ह्यूमन एनवायरनमेंट से ही आया है? बिल्कुल, ये बात भी ठीक है। तो अगर हम इनकी बॉडी के अंदर सर्वे करें और उसमें पता लगे कि यार ए एम आर के कुछ हमें सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रही है, कुछ इस तरह के जो जेनेटिक एलिमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं, तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि ये सभी चीज़ें ह्यूमन एनवायरनमेंट के अंदर होंगी? The answer is yes. तो एक्चुअल में ना यही पाया गया है। बीस के ऊपर रिसर्च हुई, उस रिसर्च के अंदर हमने देखा कि इनकी बॉडी के अंदर से तो कंटामिनेट मिले हैं। अब कंटामिनेट कोई हवा से थोड़ी आगे, वो चार हफ्ते की उनकी ज़िंदगी है, वो तो जैसे बॉर्न हुई थी तब उनके अंदर कुछ नहीं था, चार हफ्ते के अंदर उनकी बॉडी के अंदर ये आ गया। तो ये दिखा रहा है कि ह्यूमन एनवायरनमेंट के अंदर ये सारी चीज़ें प्रेजेंट है। इस तरह से ना अगर हम ये देखें, बीस को मॉनिटर करते रहें कि इनकी बॉडी के अंदर से क्या-क्या मिल रहा है उस पर्टिकुलर एरिया से, तो हमें पता लग पाएगा कि उस एरिया के अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होने की कितनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है एंड कितनी नहीं है। Do you get the point? तो हनी बीज को इस तरह से यूज़ किया जा रहा है। ये अपने आप में बहुत ही बड़ा सर्वे था, ठीक है ना, हमें डिटेल में नहीं जाना कैसे हमने ये चीज़ करी है, पर हमें एक आइडिया होना चाहिए कि हाँ हनी बीज को यहाँ पे बायो मॉनिटर की तरह यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो बायो मॉनिटर का मतलब पता लग गया, बायो का मतलब होता है लाइफ, मॉनिटर का मतलब होता है कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह प्राप्त करना। तो बेसिकली एक ऑर्गेनिज्म को यूज़ करके आप कुछ इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश कर रहे हो किसके रिगार्डिंग की क्वालिटी ऑफ एनवायरनमेंट वहाँ पर कैसा है। I hope ये सर्वे भी आपको आइडिया लग गया होगा। एक और टॉपिक है हमारा with regards to service charge. तो अभी क्या हुआ है ना, दिल्ली हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया है किसको, एफ एच आर ए आई को। एफ एच आर ए आई क्या है? This is federation of hotel and restaurant association of India, ठीक है ना। ये आपकी जो हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री है ना उसको रिप्रेजेंट करते हैं। मैं थोड़ा समझाता हूँ कि आखिर इन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला क्या है। देखो, आप मान लो आप ना कहीं बढ़िया होटल में गए खाना खाने, रेस्टोरेंट में गए, ठीक है ना, आपने कुछ पाँच सौ रुपये का मान लो खाना खा लिया, ठीक है ना। उसके बाद फिर आपको पता है जीएसटी वगैरह लगता है इसके ऊपर। कई बार ना आपने इसके ऊपर और चीज़ देखी होगी, वो होती है सर्विस चार्ज, ठीक है, देखा होगा आपने। बल्कि ना मैं आपको खुद की अपनी स्टोरी सुनाता हूँ, ठीक है। मैं एक बार ना यहाँ गया था, सीपी में एक कैफ़े है, वहाँ पे गया था। तो वहाँ पे मैंने कुछ खाया, ठीक है ना। उसके बाद इन दी एंड क्या हुआ कि बाद में ना काफ़ी सारा सर्विस चार्ज उसके ऊपर लगाया गया था। अब मुझे थोड़ा चीज़ों की पता था कि सर्विस चार्ज ना वॉलेंट्री है कि आप देना चाहो तो दे सकते हो, नहीं देना चाहो तो नहीं दे सकते। और एक्चुअली उनकी टर्म्स एंड कंडीशन में कहीं लिखा भी नहीं था। तो मैंने उनको होटल वाले को बोला कि भैया यार सर्विस चार्ज आप क्यों ले रहे हो मेरे से, ये नहीं लेना आपको। तो उसने क्या किया, उसने मेरे लिए नया बिल बनवाया जिसमें सर्विस चार्ज नहीं था। तो एक्चुअल में होता क्या है ना, लोगों को जब ऐसे देखते हैं कि यहाँ पे अच्छा ये खाने का बिल, ये जीएसटी, ये सर्विस चार्ज, उनको पता क्या लगता है, उनको लगता है ये सर्विस चार्ज शायद गवर्नमेंट को जा रहा है कि गवर्नमेंट ही इसको लगा रही है। पर एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, ये गवर्नमेंट नहीं लगाती सर्विस चार्ज को। तो काफ़ी सारे रेस्टोरेंट ओनर्स या आपका हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के लोग, वो सर्विस चार्ज को इस तरह से लगा के दिखा देते थे एंड इन दी एंड हमें लगता था कि यार गवर्नमेंट ही इसको ले रही है इस पर्टिकुलर चार्ज को, पर जो अपने आप में ना ये वॉलेंट्री हुआ करता है कि अगर आप देना चाहते हो तो दे दो, नहीं देना चाहते तो मत दो, ठीक है ना। अभी क्या हुआ है ना, यहाँ पर हमारी दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बात बोली है कि आपको ना ये जो टर्म है सर्विस चार्ज, इसको चेंज करना पड़ेगा स्टाफ कॉन्ट्रीब्यूशन से, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब आप सर्विस चार्ज वर्ड नहीं देखोगे, यहाँ पर क्या वर्ड देखोगे आप, स्टाफ कॉन्ट्रीब्यूशन, और ये पहले से स्पेसिफाई कर दिया जाएगा। एंड ऊपर से पता क्या होता था, ये जो पैसा जा रहा है ना सर्विस चार्ज वाला, ये जाता किसको था, उसी होटल वाले को जाता था, उस रेस्टोरेंट वाले को। वो चाहे तो अपने अपने स्टाफ में दे दे, जो आप वहाँ पे वेटर वगैरह होते हैं उनको दे सकता है। पर यहाँ पर स्टाफ कॉन्ट्रीब्यूशन क्योंकि आपने कॉन्ट्री-, आपने लिख दिया ना, अब आपको पता रहेगा कि ये सरकार को नहीं दे रहे हो, आप दे रहे हो उसके स्टाफ को, उस रेस्टोरेंट के स्टाफ को। कई बार लोग इसके ऊपर टिप भी दे देते हैं, तो यानी कि अब पता क्या होगा, अब आप देख लोगे ना कि यार स्टाफ को मैं ऑलरेडी कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, अब मुझे टिप देने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। टिप तो वैसे भी वॉलंटरी होती है, पर अगर आप अपने स्टाफ कंट्रीब्यूशन दे चुके हो तो टिप वगैरह देने की कोई यहाँ पे जरूरत नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट ने यह भी बोल दिया है कि यहाँ पर ना आप स्टाफ कंट्रीब्यूशन कितना हो सकता है, ये मैक्सिमम दस परसेंट हो सकता है। कहने का मतलब मान लो आपने पाँच सौ रुपये का खाना खाया और उसके ऊपर मान लो पचास रुपये जीएसटी लग गया, तो जीएसटी नहीं देखेंगे, ये सिर्फ पाँच सौ रुपये का खाना देखेंगे। तो आपके ऊपर जो स्टाफ कंट्रीब्यूशन लगेगा ना वो इसका दस परसेंट से कम होना चाहिए, यानी कि पाँच सौ का दस परसेंट मतलब पचास रुपये से कम होना चाहिए, तो चालीस रुपये हो सकता है ये लगा दे। तो ये चीज़ है स्टाफ कंट्रीब्यूशन। अब आपको ना ये वर्ड नहीं देखने को मिलेगा सर्विस चार्ज, उसकी जगह वर्ड देखने को मिलेगा स्टाफ कंट्रीब्यूशन। एक तरह की फी है जो सर्विसेज के लिए होती है, ठीक है ना। दस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए एक्सक्लूडिंग जीएसटी। और बोल्ड में लिखा होगा कि अगर आपने स्टाफ कंट्रीब्यूशन दे दिया है तो कोई और टिप देने की जरूरत नहीं है, वो स्टाफ कंट्रीब्यूशन अपने आप में एक तरह से टिप ही है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थे आज के जो टॉपिक हमें Discuss करने थे। आज के डिस्कशन के बेसिस के ऊपर मैं कुछ आपको Homework दे रहा हूँ। इन सभी क्वेश्चंस का मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताओगे, इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन मैंने जापानीज इंसेफ्लाइटिस के बारे में पूछा है एंड एक पूछा है काउंटरवेलिंग ड्यूटी के बारे में। ये स्टैटिक का टॉपिक भी है, पर हमने करंट में भी थोड़े दिन पहले ना, अराउंड पंद्रह बीस दिन पहले हमने इसको भी Discuss किया था, तो इसका भी मुझे आप एक बार आंसर बता दीजिएगा। कल जो आंसर क्वेश्चन दिए थे उनका आंसर देख लेते हैं। युकाटन पेनिनसुला की अगर हम बात करें तो क्या वेस्टर्न नाइजर है? बिल्कुल गलत, ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, this is Mexico, right. T plus one settlement system क्या कंप्लीट विद इन वन वीक होना चाहिए? नहीं, एक दिन होता है यार टी प्लस वन का मतलब, तो ये बात भी गलत है। मालवीय मिशन की बात करें तो क्या यहाँ पर ये क्या लिखा है, फाइनेंशियल सपोर्ट टू, नहीं, ये तो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम था, उसके रिगार्डिंग था मालवीय मिशन, ठीक है। एंड आई होप आप सभी ने, मैंने जो Homework दिया था ना कि आप मदन मोहन मालवीय जी के बारे में पढ़ोगे अपने उसके अंदर, आई होप वो भी आपने पढ़ लिया होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन मैंने दिया था एम्बर ग्रीस के रिगार्डिंग। देखो जब मैं बात करता हूँ ना एम्बर ग्रीस की, इसको दूसरे नाम से भी क्या जानते हैं, फ्लोटिंग गोल्ड के नाम से भी कई बार ना जाना जाता है। आप जानते हो जो हमारे स्पर्म, जो, अ, स्पर्म वेल होती है, ठीक है ना, उसके यहाँ पे कारकस में इसको फाउंड किया जाता है अलग अलग टाइम के ऊपर। एक तरह का क्या होता है, ये वैक्सी सब्सटेंस होता है।
ठीक है, तो उनकी डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर हमें पाया जाता है। तो पहली स्टेटमेंट जो कह रही है बिल्कुल ठीक है। दूसरा कह रहा है एक रेयर सब्सटेंस है, यस करेक्ट, और ये परफ्यूम्स हो गया, इनके लिए यहाँ पे यूज करता है, ये भी अपने आप में करेक्ट है। हमारे यहाँ पे इसके ना पोजेशन के ऊपर, ट्रेड के ऊपर एम्बरग्रीस के बैन लगा हुआ है, तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो स्टेटमेंट्स तो सर दोनों करेक्ट हैं, पर क्या आपकी जो स्टेटमेंट टू है वो करेक्ट, वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है पहली स्टेटमेंट की? द आंसर इज नो। देखो दोनों स्टेटमेंट इंडिपेंडेंटली, पहली स्टेटमेंट अपने आप में ठीक है, दूसरी स्टेटमेंट अपने आप में ठीक है, पर ऐसा थोड़ी है कि स्टेटमेंट टू पहली स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर रही है, नहीं। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर बनेगा option number B is the correct answer here. उसी तरह से अगर मैं बात करूं समर्थ स्कीम के बारे में यहाँ पूछ रखा है, ठीक है। देखो जब समर्थ स्कीम की हम बात करते हैं तो समर्थ स्कीम की फुल फॉर्म क्या है? It stands for scheme for capacity building in textile sector, ठीक है। I repeat, scheme for capacity building in textile sector. तो समर्थ स्कीम ये था, तो यहाँ पर क्या आएगा, सिर्फ और सिर्फ टेक्सटाइल की बात होगी, तो option number D one only is the correct answer. Sir कौन सी मिनिस्ट्री थी यहाँ पे? This was ministry of textile. Focus क्या था कि इसको हम कहीं ना कहीं आगे लेके जाएं, हमारा अलग अलग पार्टनर्स को हमने यहाँ पे लेकर आए थे, नए टारगेट बेनिफिशियरीज को हमने यहाँ पे इंक्लूड किया था, तो इस वजह से हमने इस स्कीम को पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको आज के लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.